किस आधार पर बेचें? क्योंकि जो खरीदेगा उसको लोन चाहिए, लोन उसको मिलेगा नहीं जब तक रजिस्ट्री नहीं होगी।
लोगों का घर बनाना, ये सब एक सपना होता है जिसको आप हकीकत में बदलने का प्रयास करते हैं।
हमें बिल्कुल नहीं पता चल रहा कि हमारा बिल्डर जा रहा है कि नहीं जा रहा है मीटिंग में। वो सैंतीस कौन से हैं, लिस्ट नहीं आई है।
मतलब मेरी बुआ इंतज़ार करते करते जो है कि अब रजिस्ट्री हो जाएगा या अब हमारा जो है घर मिल जाएगा। कुछ प्रोजेक्ट ऐसे हैं इसी सोसाइटी में जो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ और वो चली भी गई, दुनिया से चली गई।
क्या हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार इतनी कमजोर है, इतनी कमजोर कि आप बिल्डरों से वसूल नहीं पा रहे हैं अपने हक का पैसा? नमस्कार, TheRedMike की इस प्रस्तुति में आपका स्वागत है। देखिए, कई बार हमने ये रिपोर्टिंग की है कि लोगों का घर, लोगों का घर बनाना, ये सब एक सपना होता है जिसको आप हकीकत में बदलने का प्रयास करते हैं। आजीवन घर में इसको लेकर के बहुत एक पर्व, खुशी का माहौल रहता है कि आज मेरी आ, बैंक से लोन अप्रूव हो गया, आज ये हो गया, आज फलानी चीज़ क्लियर हो गई, अब बिल्डर कह रहा है कि आठवें फ्लोर का लेंटर डल गया तो अब इतने दिनों में हमें घर मिल जाएगा, घर में ये बल्ब लगाएंगे, ये। अब आप समझ रहे हैं घर घर की कहानी। लेकिन ये भी घर घर की कहानी हो गई है, खासतौर से अगर आप नोएडा और Greater Noida में हो, कि आपका मकान मिलने को तैयार ही नहीं है, यानी कि बिल्डर उसको डिलीवर कर ही नहीं रहा है समय से, उसका संघर्ष दिखाया। इसके अलावा एक और संघर्ष ये होता है कि मकान इस तरीके से बन के खड़े हो गए, लेकिन एक जो कंडीशन होती है ना कि रजिस्ट्री हो जाए कागज़ का, तभी तो आप सरकार की नज़रों में उस फ्लैट के मालिक बनेंगे, आपको मालिकाना हक मिलेगा। वो रजिस्ट्री को लेकर के भी एक बवाल चल रहा है और ये नोएडा और Greater Noida में सबसे ज़्यादा है। मिसाल के तौर पर एक रिपोर्ट आई जो ये बताती है कि नोएडा में करीब करीब छप्पन ऐसे बिल्डर हैं, छप्पन से सत्तावन ऐसे बिल्डर हैं जिन्होंने क्योंकि अपना रकम नहीं चुकाई, इस वजह से उसमें जो फ्लैट्स मिलने थे लोगों को, वो फ्लैट्स की रजिस्ट्री नहीं हुई। ऐसे लोगों की संख्या जो है वो बत्तीस हजार थी, यानी कि बत्तीस हजार परिवार इससे प्रभावित हैं नोएडा में। आप जानते हैं Greater Noida का आंकड़ा कहाँ क्या है, जहां पर अभी हम खड़े हुए हैं? ये जो आप बिल्डिंगें देख रहे हैं मेरे पीछे, ये सारी बिल्डिंग्स, आइए आपको दिखाते हैं, सागर भी दिखाएंगे। ये बिल्डिंग देखिए, ये सारी, ये सब मकान जो हैं, आप ये समझिए लगभग एक दशक हो गया है इनमें से कई बिल्डिंग्स को। मालिकाना हक अभी तक लोगों के पास है नहीं। क्यों? क्योंकि बिल्डर ने कोई बकाया राशि नहीं चुकाई। अच्छा, कुछ बिल्डर जो हैं वो दिवालिया घोषित कर दिया उन्होंने अपने आप को, तो वो भी एक। और ये बिल्डिंगें मालिकाना हक मिलने से पहले ही लोगों के लिए खंडहर होती जा रही हैं, बर्बाद होती जा रही हैं। मिसाल के तौर पर वो बिल्डिंग देखिए आपके सामने, आप देख रहे हैं क्या हालत हो गई है उसकी। और ये तो मैं आपको एक सतही जानकारी दे रहा हूँ, इन बिल्डिंगों के आप अंदर चले जाएंगे तो आपको अंदाज़ा ही नहीं है कि किस किस्म की, मतलब स्लम्स जैसी कंडीशन में यहाँ पर लोग रहने को मजबूर हैं, और वो भी पूरा पैसा दे देने के बाद, और मालिकाना हक भी नहीं है। Greater Noida में ये समस्या कितनी विराट है वो आपको कुछ आंकड़ों के माध्यम से समझा दें तो यहाँ पर करीब अड़सठ हजार Flat Buyers, यानी कि अड़सठ हजार परिवार, 68,000 फैमिलीज, उनको अभी भी पैसा चुका देने के बाद भी अपने घर का मालिकाना हक यानी कि रजिस्ट्री का सुख प्राप्त नहीं है। कल को कुछ हादसा हो गया, वो कोई दावा नहीं कर सकते, क्योंकि सरकार की नजरों में आप उस घर के मालिक हैं ही नहीं। तो अब सरकार ने यह सोचा कि चलो कुछ ऐसा किया जाए, कुछ इसका समाधान निकाला जाए, कुछ हल ढूंढें। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कुछ बिल्डरों से बात की, और बिल्डरों से बात करके उन्होंने ये बोला कि भाई कुछ बिल्डर हैं वो कुछ छूट या हमारी आपसी बातचीत के चलते कुछ एक समाधान निकालने के लिए तैयार होंगे। तो नोएडा में जो मैंने आपको बताया था सत्तावन प्रोजेक्ट डिफॉल्टर थे, उसमें से 40 जो डेवलपर हैं, यानी कि ये जो बिल्डर है जो ये इमारत बनाते हैं, उन्होंने बोला ठीक है हम, हम बकाया राशि चुका देंगे। नोएडा में तो स्थिति कुछ हद तक बेहतर बताई जा रही है। Greater Noida का आलम आप जानते हैं, यहाँ छियानवे बिल्डर डिफॉल्टर हैं, उन्होंने प्रशासन को पैसा नहीं दिया है, वो पैसा नहीं दे रहे हैं, इस वजह से प्रशासन जो है वो रजिस्ट्री नहीं खोल रही है, रजिस्ट्री नहीं खोल रही है तो इस वजह से आप पैसा देने के बाद भी अपने, अपने घर के मालिक नहीं हैं। और Greater Noida में स्थिति यह है कि छियानवे में से सिर्फ और सिर्फ 35 बिल्डर पैसा देने को तैयार हुए हैं, और वो भी किन शर्तों पर, किस तरीके से, ये किसी को नहीं मालूम। ऐसे में ये किसके लिए समाधान ढूंढा जा रहा है, कौन सा समाधान? ये अड़सठ हजार परिवार के जो लोग हैं ये कोई मायने रखते हैं या नहीं? इसी बात की खोज में आज हम यहाँ आए हैं Greater Noida में। इन बिल्डिंग्स में जो लोग रहते हैं उनमें से कुछ लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वो इसको किस तरीके से देखते हैं और समाधान कहाँ है। कुछ फ्लैट मालिकों से जो कि मालिकाना हक चाहते हैं, रजिस्ट्री चाहते हैं, उनसे जानते हैं कि ये जो समाधान देने का प्रयास किया है ये क्या वाकई समाधान है या नहीं। दिनकर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत TheRedMike में। आपने अखबार में आज पढ़ा होगा कि ये कहा गया है कि हम समाधान की ओर जा रहे हैं, कुछ बिल्डर अपने पैसे चुकाएंगे और उससे फिर रजिस्ट्री खुलेगी। जाहिर सी बात है एक उम्मीद जगी, लेकिन जब आप डिटेल में जाते हैं तो आपको स्थिति कुछ और ही पता चलती है। छियानवे डिफ़ॉल्टर बिल्डर में से मेरे ख्याल से तीस या पैंतीस ने माना है कि ठीक है हम इस स्कीम का लाभ उठाएंगे, बाकियों का, का क्या, और ऐसे में लोग कहाँ जाएंगे?
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ये तो अच्छी बात है, कम से कम सैंतीस बिल्डर्स ने मानने की स्वीकृति दी है, माना है या नहीं माना है, शायद साइन नहीं किया है अभी उस पर। और बाकी जो और बिल्डर हैं वो अगर नहीं आ रहे हैं तो क्यों नहीं आ रहे हैं?
हाँ।
कम से कम मीटिंग में तो आना चाहिए, सरकार इतना तो प्रेशर बना सकती है उन पे कि मीटिंग में आ जाए।
हाँ।
दूसरी बात यह है, और
मतलब बिल्डर मीटिंग में ही नहीं आते हैं।
जी मीटिंग में नहीं आते, और दो दिन पहले हमने अपने बिल्डर के खिलाफ उनके ऑफिस में भी जाके धरना प्रदर्शन किया था, तब भी वो नहीं आए, मिलने के लिए भी नहीं आए, बुधवार का समय दिया है हमें, तो वो मीटिंग में नहीं जा रहे हैं।
हाँ। हम्म। हाँ।
लेकिन इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि जिन सैंतीस को क्या ऑफ़र दिया है सरकार ने, वो ऑफ़र और अमिताभ कांत समिति की सिफारिश, उस रिपोर्ट के कौन से बिंदु को मान के ऑफ़र दिया है, बायर्स का उससे क्या फ़ायदा है, ये बहुत ट्रांसपेरेंट नहीं है। हमें बिल्कुल नहीं पता चल रहा कि हमारा बिल्डर जा रहा है कि नहीं जा रहा है मीटिंग में, वो सैंतीस कौन से हैं, लिस्ट नहीं आई है। अगर आए हैं वो तो उनका बकाया कितना है, कितनी छूट मिल रही है और उससे हमें क्या फ़ायदा होगा, हमारी रजिस्ट्री कब चालू होगी। अमिताभ कांत समिति में रिपोर्ट में ये भी था कि अगर कोई प्रोजेक्ट अधूरा है तो उसमें कई सारे प्रयास किए जाएंगे उसको रिवाइव करने के लिए। उसमें से क्या मान लिया गया है जो बायर्स के हित में था, क्या नहीं माना गया है, ये सारी बातें अभी बिल्कुल क्लियर नहीं है।
हम्म।
तीन बिंदु थे जो मनोज जी ने अथॉरिटी सीईओ को लिखे थे। पहला बिंदु ये था कि तीन महीने के अंदर सबकी रजिस्ट्री करा देंगे, जिसमें रहते हैं ओसी मिला है या नहीं मिला है। दूसरा बिंदु ये था कि ओसी मिलने के लिए सारे एनओसी भी चाहिए, तीन महीने में कैसे ले आएंगे आप। फिर वो एनओसी मिलने के बाद ये था कि 25% बकाया भी चुकाना है। तो एक तरफ ये बोल रहे हैं कि किसी भी हालत में तीन महीने के अंदर कर देंगे, दूसरी बार ये बोल रहे हैं कि ये भी बकाया भी चुकाना होगा, एनओसी भी लानी होगी। तो ये तो भ्रमित करने वाली बात है और लगता है हेडलाइन मैनेजमेंट हो रहा है इसे।
दिनकर जी, जिस अमिताभ कांत समिति की बात कर रहे हैं, आपको ये बता दें कि अमिताभ कांत तो हर कोई जानते ही हैं, वो जी ट्वेंटी जब हुआ था उसके शेरपा भी थे, नीति आयोग में भी रह चुके हैं, और जब यहाँ पर नोएडा और Greater Noida में रजिस्ट्री को लेकर के दसियों साल से लोग संघर्ष कर रहे थे, कभी धरना प्रदर्शन, इतनी अक्यूट प्रॉब्लम देश के किसी और शहर में नहीं है जितनी यहाँ पर है कि लोग रहना शुरू कर दें। इन बिल्डिंगों को देखिए ज़रा, सागर आपको दिखाएंगे, जिसमें से अधिकांश ऐसे लोग होंगे जहाँ कपड़े सूख रहे हैं। ये सारे वो लोग हैं जो कि अपना पूरा पैसा दे करके इन मकानों में रह रहे हैं, लेकिन मकान का मालिकाना हक उस तरीके से जैसे मिलना चाहिए रजिस्ट्री हो जाने के बाद, वो इनमें से किसी के पास नहीं है। होता क्या है कि बहुत सारे मकान दसियों साल से, दशकों से ऐसे ही बंद पड़े रहते हैं, फिर वो सड़ने लगते हैं। आप जानते हैं कि क्या होगा बिल्डिंग का अगर उसमें लोग रहेंगे नहीं, मरम्मत नहीं होगी। तो इस अमिताभ कांत समिति की ड्यूटी ये थी कि इसका कोई समाधान ढूंढा जाए। दिनकर साहब का ये कहना है कि वो समाधान कहीं हेडलाइन मैनेजमेंट तो नहीं था, क्योंकि कोई ज़मीन पे उतरता हुआ समाधान तो दिखाई नहीं दे रहा। मैम भी हमारे साथ हैं। आ, एक उम्मीद ज़ाहिर सी बात है जगी। नोएडा में अगर आप खास तौर से देखें तो वहाँ पर जितने डिफ़ॉल्टर बिल्डर थे उसमें से अधिकांश बिल्डर जो हैं वो प्रशासन को पैसा देने को तैयार हो गए हैं, ऐसा बताया जाता है। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ज़्यादा है। Greater Noida में अड़सठ हज़ार परिवार, अड़सठ हज़ार घर का मतलब अड़सठ हज़ार परिवार, इतने लोग प्रभावित हैं और अभी भी कोई बहुत ज़्यादा राहत तो है नहीं।
हमें तो बिल्कुल ही कोई राहत नहीं है। हम लोगों ने तो सोचा कि इतने दिनों से हम जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और ये मैसेज आया कि मतलब हमारी मांगें पूरी कर ली गई है, लेकिन हमें नहीं लगता कि ऐसा कुछ भी है, क्योंकि हमारा तो जो है यहाँ पर सिक्सटी परसेंट जो हमारा जो इको विलेज टू है, इसमें सिक्सटी परसेंट तो एन के उसमें है और अभी तक हमें कुछ भी फ़ायदा नहीं हो रहा है। दूसरी बात, अब ये सुनने में आ रहा है कि हमारा ऐसा कुछ भी वोटिंग अधिकार भी नहीं है कि जिसके थ्रू जो है हम वोट करके हम अपने प्रोजेक्ट को जो है खाली कराएँ, तो हमें तो नहीं लगता, हम बिल्कुल ठगे हुए से महसूस कर रहे हैं, हमें तो कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म हम्म। जी, आपका क्या मानना है, ये जो राहत है ये क्या राहत है भी या नहीं?
देखिए संकेत जी, राहत हम इस लोग को कैसे माने? हम तो लग रहा है, हमें तो खुद ऐसा महसूस होने लगा कि अब हमारे साथ छलावा हो रहा है। 2010 में हमने फ्लैट बुक की है किसी उम्मीद के साथ कि हम अपने एक आशियाना मिलेगा और उस घर में अपने घर में रह सकेंगे, आ, हमें सुविधाएं मिलेंगी। दिल्ली से सटा हुआ क्षेत्र है नोएडा, यहाँ हमें हर तरह की फैसिलिटी होगी, मेट्रो की, कन्वेंस की, बस की, कुछ भी नहीं होता नज़र आ रहा। सबसे जो महत्वपूर्ण बात है जो आपने हमसे भी पूछा कि क्या हम इस घर में अच्छा महसूस कर रहे हैं, कैसे करें साहब, जब तक रजिस्ट्री नहीं होगी हम अपने आप को कैसे कह सकते हैं कि इस घर के मालिक हैं हम। हमने बिल्डर को तो 2010 से लेके एक किस्तों में पैसे दे दिए, लेकिन घर के मालिक तो हम आज भी नहीं हैं। मेंटेनेंस हम लगातार दे रहे हैं, रिपेयर हमारी उन चीज़ों की होती है जो मूलभूत होती हैं, पानी की, बिजली की, वो हमें दे देता है बिल्डर। इसके अलावा तो कुछ नहीं ना। हम अपने घर को बेच नहीं सकते, किस आधार पर बेचें? जो, क्योंकि जो खरीदेगा उसको लोन चाहिए, लोन उसको मिलेगा नहीं जब तक रजिस्ट्री नहीं होगी। तो हमारे तो सपने एक, आ, सरकार ने कहें, बिल्डर ने कहें, जिसने भी कहें, कुचल के रखे हुए हैं। हमें तो हमें अपने घर से मतलब है, हमारा सरकार से कोई लड़ाई नहीं है, ना ही बिल्डर से कोई लड़ाई है। हमें हमारा घर चाहिए, ये हमारा दुख है। हमें अपने घर के साथ साथ हमें अपनी रजिस्ट्री चाहिए, हम कह सकें कि ये घर हमारा है। इससे ज़्यादा और हम क्या उम्मीद करें? क्या हम सरकार के सिर्फ वोट बैंक बने रहें? अरे हमें बड़ी खुशी हुई थी जब हमें पता लगा था कि अमिताभ कांत जी की रिपोर्ट लागू हो गई है। हमारे मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री जी ने रिपोर्ट लागू करी थी, तो बहुत ज़्यादा उम्मीद हमें जागी थी कि अब हमारे घर की रजिस्ट्री हो जाएगी। लेकिन ये तो ऐसा लग रहा है कि नीचे से लॉबी किस तरह काम कर रही है, किस तरह सरकारों को भ्रमित करते हैं, ये समझ से परे हो रहा है। क्योंकि जो तीन महीने का शासन आश्वासन दिखाया था, हमने भी खुशी जाहिर की थी कि आज तो हमारे माननीय योगी जी ने हमारे लिए खुशी का वक्त ला दिया, दिवाली मना रहे हैं हम लोग कि हमारी रजिस्ट्री हो जाएगी। लेकिन कहाँ, हमारा प्रोजेक्ट तो एन में है, एन में से बाहर निकलने का कोई रास्ता दिख नहीं रहा।
और मैं कहूँ तो मैं नेफोवा से भी जुड़ा हुआ हूँ, मैं उसका एक कार्यकारिणी का सदस्य हूँ और हमारे अभिषेक जी भी लगातार उसमें कुछ सवाल उठाते रहे मिलके, मुख्य माननीय मुख्यमंत्री जी से, अमिताभ कांत जी से मिलके भी सवाल उठाते रहे और हर बार आश्वासन मिलता है, हमें भी तसल्ली हो जाती है, लेकिन हो कुछ नहीं पा रहा है ज़मीन पर, कुछ भी नहीं हो पा रहा है साहब।
चेंज नहीं होता है कुछ। हाँ, ऐसे में ये जो अमिताभ कांत की समिति की बात हो रही है यहाँ पर, आपको लगता है कि उसको लेटर एंड स्पिरिट में ज़मीन पर उतरते हुए वो चीज़ नहीं दिखाई दे रही? और अगर ऐसा नहीं होगा तो आप लाख समिति बनाते रहिए, अगर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है ज़मीन पर। अगर आप देखेंगे कि आ, कितना मेरे ख्याल पचास परसेंट भी बिल्डरों ने उस उस जो उन्होंने सुझाव दिए थे उसके हिसाब से काम नहीं करना। मैं डेटा निकाल ही लेता हूँ ताकि ये ना हो कि लोगों को हम गलत जानकारी देख लें। Greater Noida में छियानवे डिफ़ॉल्टर प्रोजेक्ट हैं, जिसमें से रिहेबिलिटेशन पैकेज जो है वो पैंतीस ने लिया है। कहाँ छियानवे और कहाँ उसमें पैंतीस ही बिल्डर हैं उसमें, और उसके अलावा कुछ ऐसे बिल्डर जैसे कि आप बता रहे हैं जो एनसीएलटी में चले गए, अलग ही मामला हो रहा है। राहत कहाँ है फिर?
जी, हमने इसको सात आठ कैटेगरी में बांटा था प्रेजेंटेशन देते टाइम, बिकॉज ये जेनरिक सॉल्यूशन कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकता इस एरिया में।
हाँ हाँ
और इससे पहले एक आश्चर्य की बात है, मैं आपको बताता हूँ, जो नीचे के अधिकारी हैं कैसे काम करते हैं।
हम्म हम्म
अपने बिल्डर के लिए मैंने एक आरटीआई लगाया था, सीधा सा एक सवाल था, कितना बकाया है?
हम्म
उसका जवाब आया ऑफिस में आके ले लो। दोबारा उसकी जी दोबारा अपील में डाला, कुछ कुछ वेग दे दिया।
आरटीआई में? हाँ।
अभी तक मुझे एक साल से ये नहीं मिला है कि बकाया, बकाया कितना है।
हाँ।
तो इस तरह से अधिकारी काम करते हैं और हर चीज़ की जलेबी बना के रख देते हैं यहाँ पे।
हाँ हाँ हाँ।
अमिताभ कांत कमेटी की सिफारिशें जो भी थीं, अगर उसको अक्षरशः लागू किया जाए तो एक हद तक समाधान मिल जाएगा। लेकिन वहाँ से शासन स्तर पर आया, आधी चीज़ें उड़ गईं, शासन से नीचे जो भी आया क्या आया पता ही नहीं चल रहा है। तो बायर के हित की तो इन्होंने धज्जियाँ उड़ा दी हैं। अथॉरिटी क्यों रजिस्ट्री नहीं कर सकती? आपने एक प्लॉट रजिस्टर किया है किसी के नाम पे, बेच दिया, एज ए बायर हम क्या देख के जाएं?
हम्म
हमने देखा कि ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट आपने दे दिया है, जो रजिस्ट्री का डॉक्यूमेंट है वो रेरा की साइट पे अपलोडेड है, मैप रेरा की साइट पे अपलोडेड है, अप्रूव्ड है। इतना डॉक्यूमेंट काफ़ी नहीं है क्या हमारे घर खरीदने के लिए?
हम्म
और जब हम घर खरीद के रजिस्ट्री कराने के लिए जा रहे हैं तो आप ये बोल रहे हैं कि ये बकाया है जी। क्या वो बकाया आपने कहीं ट्रांसपेरेंटली लिखा है? क्या उस बकाये के आधार पे आपने रजिस्ट्री कैंसिल की है या ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट कैंसिल किया है?
हम्म
बायर्स को मूर्ख बना रहे हैं सारे मिलके, क्योंकि जब भी हम सामान खरीदने जाते हैं, सपोज ये सामने हरियाणा बर्तन स्टोर है, मैं इससे एक कुकर खरीद के घर ले गया, घर ले जाने के बाद कोई ये थोड़ी बोलेगा कि आप रसीद नहीं ले सकते क्योंकि इसने अपने सी एन एफ को या जिसने बनाया है उसको पैसे नहीं दिए हैं।
हम्म
हमारा तो डायरेक्ट डीलिंग है।
हम्म
अथॉरिटी ने ही तो ये लैंड दिए थे, आवासीय परिसर के लिए दिए थे और रजिस्ट्री कर दी।
सही बात। हम्म
उसमें जो घर बना, हम, हमारा तो अधिकार है। ये बेवकूफ़ बना रहे हैं और कोर्ट भी पता नहीं कैसे डिसीजन दे रही है। सीधा सीधा अधिकार है, हमने पैसे दिए हैं, स्टाम्प ड्यूटी चुका दिया, हमारी रजिस्ट्री करो। बिल्डर से वसूलना हमारा काम तो नहीं है।
हम्म हम्म। मैम, आपको लगता है कि आ, इतनी उम्मीद के बाद भी इतना ये समिति बन गई, अमिताभ कांत समिति, ये समिति, इधर जाके मिल रहे हैं, उधर जाके मिल रहे हैं, और फिर घूम फिर के बात ढाक के तीन पात।
बिल्कुल ढाक के तीन पात हुए सर।
हाँ।
हम लोग जो है मतलब इतने कहाँ से कहाँ तक पहुँच गए मतलब एक मूर्ति से उठ करके हम लोग जो है जंतर मंतर तक जो है पहुँच गए, प्रदर्शन कर लिया और हमें मैसेज मिल रहा है कि मतलब जो है हमारा मतलब जो है हमें फ़ायदा हो गया। और फ़ायदा होने के नाम पे हमें पता चला कि हमें कुछ भी नहीं मिला और हमें अभी दोबारा से जो है लड़ना है और दोबारा जो है ये केस जो है हमारा जो प्रोजेक्ट है, हम अब लोग ये सभी लोग मिल कर के ये चाह रहे हैं कि अब इसको लेकर के कोर्ट में जाएँ, क्योंकि हमें अब कहीं से भी कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा है और लग रहा है कि कोर्ट में जा कर के कुछ बने।
कोर्ट से ही समाधान है।
कोर्ट से ही समाधान है, क्योंकि हमें ऐसे तो बिल्डर अब कुछ भी देने वाला नहीं और कोर्ट में भी अब देखिए हम लोग कब तक फंस रहे, क्योंकि हम तो अभी भी अपने घर में रह कर के भी जिस घर में रहना है दस साल से मालिक नहीं है और हम उस घर को आज के डेट में ये चाहते कि उसको बेच करके हम कहीं दूसरे जगह पर चले जाएँ, वो भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमें वो रेट नहीं मिल रहा है।
हम्म। उसी के मालिक नहीं है, वो भी नहीं कर सकते।
हमें मतलब जो है हम बिल्कुल जो है इस समय या तो बिल्कुल बंधे हुए हैं और ज़बरदस्ती के लिए जो है उस घर में रह रहे हैं।
हम्म। बंद गए।
अभी तो मतलब मेरे कुछ रिलेटिव ऐसे हैं कि मतलब मेरी बुआ इंतज़ार करते करते जो है कि अब रजिस्ट्री हो जाएगा या अब हमारा जो है घर मिल जाएगा। कुछ प्रोजेक्ट ऐसे हैं इसी सोसाइटी में जो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ और वो चली भी गई, दुनिया से चली गई और मतलब अभी उनकी दो बेटियाँ हैं, अभी भी ऐसे हैं। मतलब हम उसको बेच करके उसको जो है मतलब घर भी नहीं जो है मतलब दूसरे जगह लेकर के कहीं कुछ कर दे या बेच करके उसको शादी वगैरह भी उनकी लड़कियों का निकाल दे, नहीं बिल्कुल हम लोग फंसे हुए।
ठगा महसूस करता है आदमी। आप देख रहे हैं ये कहानी दर्शक अगर सुने, कहीं ना कहीं आप जान लीजिए ये अड़सठ हजार परिवार हैं जो कितना ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, और इस ठगी के लिए कौन जिम्मेदार है? आप फाइल घुमाते रहिए इधर से उधर, वो कमेटी ये सजेस्ट कर दे, वो ये सजेस्ट कर दे, <clears throat> जमीन पर कोई असर नहीं होगा उसका। तो फिर आप मिलते रहिए, करते रहिए चाय नाश्ता इन समितियों में, क्या फर्क? मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि इसका समाधान क्या होगा? फिर कोई समिति बन जाएगी।
जी, समिति की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म
सीधा सीधी सी बात है, जो फ्लैट बन गए हैं जिसमें लोग रहते हैं उसकी रजिस्ट्री करिए, इससे सरकार को भी फ़ायदा है।
हम्म।
स्टाम्प ड्यूटी जो रुका हुआ है लोग और भी लेंगे और सरकार का राजस्व बढ़ेगा। बिल्डर का भी फ़ायदा है, वो यूनिट निकल जाएंगी तो जो बकाया मिलेगा शायद उससे आगे का काम कर दे।
पर जो आ, सरकार का पैसा है जो बिल्डरों ने नहीं दिया है, जैसे कि नोएडा में ये संख्या आठ हज़ार करोड़ है और Greater Noida में ये पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए। ये ये इसी के मतलब टोटल अमाउंट जो है, जो सरकार कहती है उनको बिल्डरों ने नहीं दिया है, वो आठ हज़ार प्लस पाँच हज़ार पाँच सौ, इतने के लिए आप अटके हुए हैं।
सर जो जो उनके बचे हुए जो प्रॉपर्टी हैं उसको बेच करके भी तो निकाला जा सकता है। जैसे हमारे इको विलेज टू में ही बहुत सारी ऐसे जो है उनके लैंड बचे हुए हैं जिसको आप बेच करके उनको मतलब इस प्रोजेक्ट को आप खाली कर सकते थे।
हम्म।
यहाँ से इसको निकाल करके, इस प्रॉपर्टी को निकाल करके हमारे जो लट, लटके हुए हैं जो प्रोजेक्ट हैं उसको तो कंप्लीट करके दे सकते हैं ये।
बिल्कुल।
मैं मैं इस पे उदाहरण के साथ बात करता हूँ बिकॉज़ ये बहुत बड़ा मुद्दा है और इसी की वजह से सारी बातें अटकी हैं।
जी। हाँ।
पहली बात ये है कि क्या अगले दस साल भी बायर्स की रजिस्ट्री रोकने से वो जो बकाया है वसूल पाएगी सरकार? नहीं।
हम्म।
पिछले दस साल में नहीं वसूल पाई, आगे भी नहीं वसूल पाएगी। दूसरा, बिल्डर्स बहुत चालाक हो गए आजकल। मैं अपनी सोसाइटी का एग्जांपल लेता हूँ, अजनारा होम्स है। अजनारा india लिमिटेड दिवालिया है, उसकी सब्सिडरी है A P V realty, fully owned subsidiary है, नाम अलग है बस। उसमें जो डायरेक्टर हैं वो प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन ऐसे लोग हैं। स्टेक होल्डर जो है बिल्कुल साइड में है, उनके पास कुछ नहीं है, वो सिर्फ पैसे मेंटेनेंस का खा रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, आगे भी कुछ नहीं करने वाले हैं, मिलते तक नहीं है वो।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
अब उनसे बकाया कैसे वसूलेंगे आप? मीटिंग में वो आते नहीं है, जो डायरेक्टर्स हैं उनके पास डिसीजन पावर नहीं है। बैंकों का 200 करोड़ से ज़्यादा क्रेडिट लाइन है, बकाया कितना है मुझे नहीं पता, बिल्कुल वसूला जा सकने वाला सिचुएशन ही नहीं है। और यही हाल बाकी प्रोजेक्ट्स का भी है। एक नाम है जैसे सुपरटेक, बहुत सारे इन्होंने कंपनी बना रखी है उसके अंदर, कोई दिवालिया है कोई नहीं है, लेकिन कहानी हर जगह की यही है।
हम्म।
अब बात है कि वसूला कैसे जाएगा? अगर मैं बैंक का लोन लेके नहीं चुकाता तो मेरा क्या होता है, किसी और का भी क्या होता है, वही होना चाहिए इनका।
हम्म।
और उसके बिना पे अगर हमें दंड देंगे कि अगले दस साल ऐसे ही रजिस्ट्री लटकी रहेगी तो उसका असर क्या होगा? स्टाम्प ड्यूटी और बढ़ेगी। Per day Greater Noida authority जिस दिन से ओसी मिला है, अगर रजिस्ट्री नहीं होती है तो पेनाल्टी लगाती है, वो बिल्डर नहीं देता, वो बायर देता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर मेरा आज ढाई लाख लग रहा है रजिस्ट्री का और अगले साल तीन चार साल ये ऐसे ही चलता रह गया तो ये अमाउंट और बढ़ेगा, सर्कल रेट बढ़ेगा।
बढ़ता जाएगा। हम्म।
वो बोझ शायद अभी मैं जॉब में हूँ तो कर पा रहा हूँ, हो आगे मैं आईटी में हो सकता है साठ साल तक नौकरी ना चले, उस समय तक अगर सरकार चाहेगी भी तो भी मैं रजिस्ट्री नहीं करा पाऊंगा और वो राजस्व का बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा।
आगे कैसे करेंगे? हाँ। जी। आपकी क्या राय है इसमें? समाधान कहाँ है?
देखिए, समाधान समाधान अगर सरकार सोचना चाहती तो हमें एक 2020 में अथॉरिटी ने एक लेटर निकाला था जिसमें ओसी दिया था हमारे बिल्डर्स महोदय ऑक्यूपेशन।
ओसी मतलब होता है ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट, यानी कि अब आप इसमें रह सकते हैं इस बिल्डिंग में।
जी हाँ, इसमें इसमें कई टावरों का जिक्र था कि इन इन टावरों के लिए ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, इंक्लूडिंग कॉमर्शियल।
हम्म। हम्म।
2020 का ये लेटर था।
हम्म। हम्म, समझ गया।
अगर एनसीएलटी में जाने से सरकारें और अथॉरिटी चाहती तो 2020 में ही इन टावरों की रजिस्ट्री हो जाती, इस कॉमर्शियल प्रोजेक्ट की रजिस्ट्री हो जाती।
हम्म। हम्म।
एनसीएलटी में तो बाद में गए।
हम्म।
हमारा दुख इससे ज़्यादा और क्या होगा, हम इससे ज़्यादा और क्या सफ़र करें कि हमने अपने पैसे सरकार को दिए।
हम्म।
हाँ, सरकार को ही कहेंगे अब तो हम, भले ही हमने बिल्डर को दिए, लेकिन सरकार को सरकार ने ही तो बिल्डर को फ्लैट दिया था।
हम्म। हम्म।
अथॉरिटी क्या है? अथॉरिटी भी तो सरकारी है।
सरकारी, बिल्कुल। तो यहाँ पर सीधी सीधी बात यह है कि आप लाख कमेटियां बना लीजिए, अमिताभ कांत कमेटी, ये कमेटी, वो कमेटी, उत्तर प्रदेश में अगर कोई बिल्डरों से रिलेटेड समस्या है या आपकी अथॉरिटी को रजिस्ट्री करना है तो ये योगी सरकार, यानी कि उत्तर प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की योगी आदित्यनाथ सरकार को और उसके प्रशासन को इसको लागू करना था, समाधान की ओर इसको आगे लेकर के जाना था, और वही चीज़ नहीं हुई है। सब्ज बाग दिखाने के बाद भी नहीं हुई है। इसी चीज़ की ओर इशारा यहाँ पर सब लोग कर रहे हैं और यही है Greater Noida में अड़सठ हजार परिवार वालों की दिल की टीस।
अड़सठ हज़ार परिवार, आठ हज़ार परिवार है सर, आठ हज़ार Flat Buyer हैं हम।
हाँ।
वो हमारे साथ हरे परिवार में किसी में चार हैं, किसी में पाँच हैं, मम्मी पापा भी होंगे तो छः भी हो सकते हैं।
हम्म। हाँ, इसीलिए परिवार बोला।
तो हाँ, तो अब उसकी सरकार पूरी गिनती देखे ना, अड़सठ हज़ार Flat Buyer कह देती है। सर हम तो लाखों में हैं,
हम्म।
इसमें जो भी बिल्डर का बकाया है सरकार के पास, वो सरकार वसूले,
हमारे पीछे तो
हम्म।
और जो फ्लैट है जिसमें लोग रहते हैं या ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट मिला है उसकी रजिस्ट्री करे। दोनों को अलग अलग करने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर मिलाएंगे तो इसका समाधान कभी नहीं निकलेगा।
इसका समाधान नहीं होगा क्योंकि उससे आप बिल्ड, उससे आप Flat Buyers को नुकसान पहुंचा रहे हैं।
कभी भी नहीं।
आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। देखिए, सीधी सी बात है, गलती किसी और की, सज़ा कोई और भुगत रहा है। ये कहानी उत्तर प्रदेश में नोएडा और Greater Noida की यही है। ये किस तरीके का समाधान है? क्यों अड़सठ हजार परिवार जेल की तरह अपने ही घरों में रहें और क्यों ये अड़सठ हजार परिवार तरसते रहें अपने ही घर में, अपने ही घर में, घर को पाने के लिए? ये एक बहुत बड़ा सवाल। क्या सुध लेगी सरकार? और एक आखिरी सवाल जाते जाते, इतने बड़े हो गए हैं बिल्डर, योगी आदित्यनाथ और भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन से भी ज्यादा ताकतवर हो गए हैं फ्लैट के बनाने वाले बिल्डर, कि 10 साल से सरकार का नियम मानने को तैयार नहीं है और सरकारें कुछ नहीं कर पा रही हैं। क्या हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार इतनी कमजोर है, इतनी कमजोर कि आप बिल्डरों से वसूल नहीं पा रहे हैं अपने हक का पैसा? पूछिएगा ये सवाल अपने नेताओं से।